पूर्वोत्तर को पीएम मोदी ने दी बड़ी सौगात, अरुणाचल के पहले ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का किया उद्घाटन। आज से गुजरात में चुनाव प्रचार की शुरुआत करेंगे प्रधानमंत्री मोदी, चौबीस नवंबर तक करेंगे सोलह रैलियां, जरूरत के मुताबिक बढ़ सकती है रैलियों की संख्या। तिहाड़ जेल में satyendra jain को मिल रहा वी I P treatment, jail का सी सी टी वी वीडियो आया सामने, जेल में मसाज कराते हुए दिखे satyendra jain. Satyendra jain की वीडियो पर बीजेपी का सवाल, अब तक चुप क्यों हैं केजरीवाल? gaurav bhatia ने कहा, भ्रष्ट मंत्री को हटाया नहीं, मसाज दी।
भ्रष्टाचारी, कट्टर बेईमान, पांच महीने से जिनकी बेल नहीं हुई है, लेटे हुए हैं, आराम फरमा रहे हैं और चार व्यक्ति वहां अंदर हैं और बातचीत चल रही है, आदान प्रदान हो रहा है, जैसे कि भारत रत्न मिलना चाहिए।
बीजेपी ने satyendra jain पर लगाया आरोप, कहा जेल में भी चल रहा है वसूली रैकेट।
ये अपने घर की छत पर ही फल और सब्जियां उगाते हैं। महीने का चालीस से पचास हजार कमाते भी हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।
जनता ये कह रही है कि ये भ्रष्टाचार, ये कट्टर बेईमानी, उगाही, वसूली, अरविंद केजरीवाल जी ये कब तक आप चलाते रहेंगे?
बीजेपी के वार पर aam aadmi party का पलटवार, दिल्ली के डिप्टी सी एम मनीष सिसोदिया ने कहा, बीजेपी ने वीडियो को गलत तरीके से पेश किया, सत्येंद्र की बीमारी का मजाक बनाया।
किसी इंसान की बीमारी का, उसकी बीमारी में दिए जा रहे उसके इलाज का सी सी टी वी फुटेज गलत तरीके से बाहर निकाल के उसको मनोहर कहानियां सुना सुना के आज किसी की बीमारी का मजाक बना रहे हैं ये लोग।
मनीष सिसोदिया ने कहा, जेल में satyendra jain की दो सर्जरी हुई, डॉक्टर ने फिजियोथेरेपी के लिए कहा था, बीजेपी की मनोहर कहानियों पर satyendra jain को मंत्री पद से नहीं हटाएंगे।
वहां पर उनकी दो सर्जरी की गई हैं, दो ऑपरेशन करके उनके नर्व ब्लॉक डाले गए हैं, उसमें इसको मेडिकल लैंग्वेज में कहते हैं नर्व ब्लॉक डाले गए हैं, और साथ साथ डॉक्टर्स ने फिजियोथेरेपी रिकमेंड किया है उनको वहां से डिस्चार्ज करते हुए।
satyendra jain की मसाज वीडियो पर कांग्रेस का निशाना, अलका लांबा ने कहा, satyendra jain को तुरंत मंत्री पद से हटाएं केजरीवाल।
माना है कि उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग किया है। अब सबसे बड़ी बात, उसके बावजूद भी अरविंद केजरीवाल जी की क्या मजबूरी है कि वो जो नैतिकता की दुहाई देते हैं, satyendra jain को आप पद से, मंत्री पद से हटा नहीं रहे।
केस में सामने आई एक और चैट, दोस्त ने पूछा था नाक पर कैसे लगी चोट, तो श्रद्धा बोली सीढ़ियों से फिसलने से टूट गई थी नाक। श्रद्धा के पिता ने की आफ्ताब के लिए फांसी की सजा की मांग, पांच राज्यों तक बढ़ा जांच का दायरा। पुलिस गुरुग्राम समेत दिल्ली के जंगलों में कर रही है छानबीन। दिल्ली पुलिस को आफ्ताब के घर से मिली हथियारनुमा चीज, पुलिस को शक है कहीं इसी हथियार से आफ्ताब ने श्रद्धा के शरीर के टुकड़े तो नहीं किए। सूत्रों के मुताबिक पुलिस ने आफ्ताब के घर से सभी कपड़ों को जब्त किया। पुलिस को श्रद्धा के कपड़े भी मिले। हथियारनुमा चीज और कपड़ों की फॉरेंसिक जांच के लिए भेजेगी Delhi police. Shraddha murder case में बड़ा खुलासा, छतरपुर मेहरौली जंगल से मिली हड्डियां इंसान की हो सकती हैं, हड्डियों पर कट और तोड़ने के निशान, सूत्रों के हवाले से खबर। श्रद्धा मर्डर केस पर ए आई यू डी एफ विधायक अमीनुल इस्लाम का बयान, कहा जब देश में मोदी सरकार नहीं थी तब श्रद्धा मर्डर केस जैसी घटना नहीं होती थी। लखनऊ में याजदान बिल्डर की इमारत को तोड़ने का काम दोबारा शुरू हुआ, बिल्डिंग के बाहर भारी सुरक्षा बल तैनात। यू पी में बिजली व्यवस्था सुधारने के लिए योगी सरकार की पहल, प्रदेश में अभियान चलाकर ग्यारह लाख से ज्यादा स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे। लखनऊ मर्डर केस में निधि की मां ने आरोपी को फांसी की सजा की मांग की, सरकार से आर्थिक मदद की भी लगाई गुहार। जबरन धर्मांतरण पर केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर का बड़ा बयान, बोले जबरन धर्मांतरण पर जल्द बनाया जाएगा कानून। सुकेश चंद्रशेखर का सातवां लेटर बम, केजरीवाल और सत्येंद्र जैन पर लगाए मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप, रुपयों में बदलवाए बीस मिलियन डॉलर। सुकेश का दावा, सत्येंद्र जैन ने तीस से चालीस बार फोन किए। अयोध्या में राम मंदिर भवन निर्माण समिति की बैठक का आज दूसरा दिन, सी बी आर आई के वैज्ञानिकों ने दिया प्रेजेंटेशन। रामनवमी के दिन दोपहर बारह बजे रामलला के मस्तक पर पड़ेंगी सूर्य की किरणें। काशी तमिल संगमम में हिस्सा लेने के लिए पहुंचा पहला जत्था, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने स्टेशन पर ढोल नगाड़ों से किया स्वागत। एम सी डी चुनाव में वोटों की गिनती के लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने बनाए सेंटर्स, राज्य निर्वाचन आयोग ने बनाए कुल बयालीस सेंटर्स। पंजाब में चार बी जे पी नेताओं की सुरक्षा बढ़ाई गई, गृह मंत्रालय ने दी एक्स कैटेगरी की सुरक्षा, आई बी की थ्रेट रिपोर्ट के आधार पर कार्रवाई। आगामी एम सी डी चुनाव को लेकर दिल्ली कैंट में प्रशासन की बैठक हुई। बैठक में आर ओ, ए आर ओ, पुलिस अधिकारियों और जिला चुनाव अधिकारियों की मौजूदगी रही। बी जे पी नेता विजय गोयल का आम आदमी पार्टी पर निशाना, कहा एम सी डी चुनाव में आम आदमी पार्टी की बीस सीट आना भी मुश्किल। वीर सावरकर को लेकर राहुल गांधी के बयान पर सावरकर के पोते रंजीत सावरकर का बयान, कहा वीर सावरकर ने कई पत्र लिखे लेकिन राहुल ने मूर्खों की तरह लेटर की आखिरी पंक्तियां पढ़ी हैं। ग्रेटर नोएडा में उलेमाओं का बड़ा फैसला, डी जे बजाने और आतिशबाजी करने वाले लोगों पर शादी और जनाजे में जाने पर पाबंदी। उत्तराखंड के चमोली में बड़ा हादसा हुआ, खाई में गाड़ी गिरने से बारह लोगों की मौत। एस यू वी की छत पर भी बैठे हुए थे कुछ लोग, पीड़ित परिवारों को दो दो लाख रुपए मुआवजे का ऐलान।
यू पी के चंदौली में भीषण सड़क हादसा, ट्रक और कार में हुई टक्कर, दो की मौत, चार लोग हुए घायल। उत्तरकाशी में कई दिनों से गांव में खुलेआम घूम रहा तेंदुआ, ग्रामीणों में दहशत का माहौल। यू पी के बिजनौर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, दो बदमाश गिरफ्तार, फायरिंग में एक पुलिसकर्मी घायल। रायबरेली में एक कपड़े की दुकान में लगी आग, लाखों का सामान जलकर राख, शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी आग। ऋषिकेश बद्रीनाथ रोड पर खाई में गिरी कार, एस डी आर एफ ने किया रेस्क्यू, घायलों का इलाज जारी। मथुरा में शादी के अगले दिन गहने लेकर फरार हुई दुल्हन, दूल्हे ने पुलिस में तीन लोगों के खिलाफ एफ आई आर दर्ज कराई। लखनऊ में म्यूजिक कॉन्सर्ट के नाम पर लाखों रुपए की ठगी, पैसे लेकर फरार हुई कॉन्सर्ट कराने वाली कंपनी। दिल्ली के शकरपुर इलाके में बनी रेलवे पार्किंग में कई गाड़ियों में लगी आग, फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पाया। लुधियाना में दो छात्र गुटों में मारपीट का वीडियो वायरल, सोशल मीडिया पर किए गए कमेंट की वजह से हुआ विवाद। ग्वालियर में लगातार बढ़ती जा रही है डेंगू के मरीजों की संख्या, मरीजों की बढ़ती तादाद को लेकर अलर्ट है प्रशासन। गाजियाबाद में शव के अंतिम संस्कार को लेकर हुआ विवाद, अंतिम संस्कार की जगह को लेकर हुआ हंगामा, लोगों ने सड़क पर जाम लगाया, पुलिस ने बल प्रयोग कर खुलवाया जाम। जबलपुर मेखला रिजॉर्ट हत्याकांड में पुलिस ने आरोपी अभिजीत पाटीदार पर दस हजार का इनाम घोषित किया, शिल्पा झारिया की हत्या के बाद से फरार है आरोपी। राजगढ़ में अस्पताल के आई सी you ward में घुसी गाय, ड्यूटी पर गार्ड के मौजूद न होने के कारण आई सी यू में घुसी गाय। पन्ना में भीषण सड़क हादसा, तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली ने बाइक सवार को मारी टक्कर, हादसे में बाइक सवार की मौत। मुंबई पुणे हाईवे पर हादसा, दो गाड़ियों में भीषण टक्कर, हादसे में पांच की मौत, तीन बुरी तरह से घायल। गाजियाबाद में सगाई फंक्शन में चोरी का वीडियो हुआ वायरल, मेहमान बनकर आया चोर, टेबल पर रखे बैग लेकर भागा, पुलिस ने दर्ज किया मुकदमा। पीलीभीत में दबंग ठेकेदार ने प्रधान के बेटे को पीटा, गांव में कराए गए इंटरलॉकिंग के भुगतान को लेकर हुई लड़ाई, पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। यमुना एक्सप्रेसवे के पास मिला महिला का शव, ट्रॉली बैग में मिला महिला का शव, पुलिस कर रही है मामले की जांच। फतेहपुर में जमीनी रंजिश को लेकर मारपीट, एक महिला को लगी गोली, कई लोग घायल। जालौन में पकड़े गए चोर की पिटाई, पुलिस ने किया बीच बचाव। संभल में बीच बचाव करने पहुंची पुलिस पर पत्थरबाजी, अठारह लोगों पर दर्ज हुआ मुकदमा। मेरठ में बारात के दौरान हंगामा, जमकर चले लाठी डंडे, घर में घुसकर मारपीट। बागपत में चार मंजिला निर्माणाधीन मकान गिरा, मकान गिरने से चार मजदूर गंभीर रूप से घायल, अस्पताल में जारी है घायलों का इलाज।
सहारनपुर में जनता रोड पर नगर निगम की अवैध अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई। अवैध अतिक्रमण पर चला नगर निगम का बुलडोजर।
ये अपने घर की छत पर ही फल और सब्जियां उगाते हैं। महीने का चालीस से पचास हजार कमाते भी हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।